और फ्रेंड्स, जैसा कि अभी election का सीज़न चल रहा है, यूपी election होने हैं 2022 में, तो इसमें जो मेन पार्टियां हैं जो वो है सपा, बीजेपी, बीएसपी, और जो मेन कैंडिडेट्स दिखाई देते हैं सीएम उम्मीदवार के लिए वो हैं योगी जी और अखिलेश यादव जी। तो आज हम अखिलेश यादव जी के हॉरोस्कोप एनालाइज करेंगे यूपी election 2022 के परिप्रेक्ष्य में। योगी जी का हॉरोस्कोप हम एनालाइज कर चुके हैं और यूपी election 2022 का भी हम प्रेडिक्शन कर चुके हैं कौन सी पार्टी जीतेगी। पर फिर भी सोचा कि अखिलेश जी भी स्ट्रांग उम्मीदवार हैं सीएम की कुर्सी के लिए, तो क्यों ना उनका भी हॉरोस्कोप देखा जाए। तो हम अखिलेश यादव जी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। अखिलेश यादव जी का जन्म 1 जुलाई 1973 में सैफई में इटावा डिस्ट्रिक्ट में हुआ था, उत्तर प्रदेश में। ये जो डेट ऑफ बर्थ है ये इंटरनेट पे दी हुई है। इनके पिताजी हैं मुलायम सिंह यादव जी और माताजी का नाम है मालती देवी। इनके जन्म के समय इनकी माताजी की तबीयत काफ़ी ख़राब हो गई थी और उनकी मृत्यु 2003 में हो चुकी है। अखिलेश यादव जी का पॉलिटिकल करियर देखें तो उन्होंने जो पहली सीट जीती वो कन्नौज से जीती थी 2000 में, लोकसभा सीट। और ये समाजवाद समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष। और इन्होंने 2012 से 2017 के बीच में as a chief minister Uttar Pradesh के रहे हैं, जो कि इन्हें बहुत ही कम एज यानी 38 की एज में ही आ, मिल गया था। ये है अखिलेश यादव जी का हॉरोस्कोप। अखिलेश यादव जी के कई हॉरोस्कोप इंटरनेट पर अवेलेबल हैं। डेट ऑफ बर्थ भी काफ़ी अलग अलग है, टाइम भी काफ़ी अलग अलग है। मुझे ये उनमें से काफ़ी ठीक लगा। इसमें लगन में नीच के सन हैं, बुध के साथ बैठे हैं, थर्ड हाउस में राहु है जुपिटर के साथ में, एट्थ हाउस में है शनि वक्री वृषभ राशि में, चंद्रमा है मेष राशि में सेवेंथ हाउस में, वीनस है इलेवेंथ हाउस में सूर्य की राशि में, और मंगल है बुध की राशि में कन्या राशि में ट्वेल्थ हाउस में। फ्रेंड्स, इसमें देखा जाए तो हॉरोस्कोप अच्छा है। इसमें सूर्य और शुक्र के बीच में संबंध बनना है। सूर्य, बुध और केतु का संबंध भी अच्छा माना जाता है राजनीति के परिप्रेक्ष्य में।
शनि वक्री है अष्टम में। शनि और मंगल का संबंध टेक्निकल एजुकेशन देता है। अभी जो गोचर है, गोचर में जो जुपिटर है वो बैठे हैं यहाँ पे और शनि है यहाँ पे। शनि का डायरेक्ट संबंध इससे बनता है फिफ्थ से, फिफ्थ दृष्टि ये देते हैं अपनी। जुपिटर का संबंध यहाँ पे बनता है वीनस से, केतु से और सन से। यहाँ पे इनकी जो इस समय दशा चल रही है वो चल रही है जुपिटर में, वीनस में, राहु में, और जो election के टाइम में होगी वो होगी जुपिटर या सैटर्न। जुपिटर सिक्स्थ का लॉर्ड है, वीनस जो अष्टम लॉर्ड है। ये दशा है जो इनकी वो ठीक नहीं चल रही है, उसमें राहु का प्रत्यंतर है। इसके साथ ही है जो जुपिटर है उनके भी शुभ दृष्टि जो है वो शनि पे या फिर जो कुंडली है उसके गुरु पे या शनि पे नहीं पड़ गई है। और जो दस तारीख का ट्रांजिट चार्ट होगा उसमें जो है चंद्रमा जो है वो आ जाएगा राहु के साथ, शनि मकर में रहेगा और जो गुरु है वो कुंभ राशि में रहेंगे शुक्र के साथ में। तो इनकी दशा जो है अभी फेवरेबल नहीं है। 2012 में मैंने देखा था इनकी दशा गोचर दोनों ही काफ़ी फेवरेबल थी, इसलिए ये मुख्यमंत्री बन पाए। इस समय इनकी जो मुख्यमंत्री बनने के चांसेस हैं वो, वो मुझे काफ़ी कम लग रहे हैं। आगे जाके इनकी दशा अच्छी हो जाएगी तब इनके मुख्यमंत्री चांस के बनने के चांसेस रहेंगे, वो हम उस समय पे देखेंगे। लेकिन अभी फ़िलहाल जो है 2022 में तो मुझे नहीं लगता कि इनके सितारे इतने बुलंद हैं कि ये मुख्यमंत्री की कुर्सी तक जा पाएंगे। लेकिन फिर भी इनका प्रदर्शन बहुत अच्छा रहेगा, कांटे की टक्कर रहेगी और ये जनता का ज़्यादा समर्थन मिलेगा इनको।
तो फ्रेंड्स ये था अखिलेश यादव जी का हॉरोस्कोप एनालिसिस विधानसभा चुनाव 2022 के परिप्रेक्ष्य में। फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे सब्सक्राइब जरूर करना, लाइक जरूर करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और नए वीडियो का नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आपको मिले उसके लिए आप बेल बेल आइकन को प्रेस कर देना।